हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? Welcome back to the channel. आज यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ डीआरडीओ की तरफ से update. Defence research and development organisation ने अपडेट अनाउंस की हुई है और यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग अपडेट है ये। आपको यहाँ पे इंटरेस्ट लेना चाहिए और अप्लाई करना चाहिए। मौका मिल रहा है डीआरडीओ में काम करने का। सो एंड तक वीडियो को देखना, आप में से जो भी एलिजिबल होंगे मैं क्राइटेरिया पहले ही इन्फॉर्म कर दूंगा, तो थोड़ा सा सब्र रखिए ताकि जो है मैं तसल्ली से आपको पूरा नोटिफिकेशन बता सकूं। आप में से बहुत सारे बहुत जल्दी जल्दी करते हैं। सो चलिए इसी के साथ वीडियो को शुरू करते हैं और डिस्कस करते हैं पूरा नोटिफिकेशन। तो सबसे पहले डीआरडीओ की इस अपडेट में क्वालिफिकेशन समझ लेते हैं, क्राइटेरिया क्या दिया हुआ है ताकि आपको पता चल जाए अप्लाई करना है या नहीं। और जो भी स्क्रीनशॉट मैं बताने वाला हूँ, स्क्रीन पे यहाँ पे रखने वाला हूँ, उसमें जो है आपको शायद क्लैरिटी ना मिले because ये जो नोटिफिकेशन है वो ब्लरी है और लाइट कलर के फॉन्ट यूज़ किए हुए हैं, तो समझ में कुछ ज़्यादा नहीं आ रहा, स्कैन कॉपी है। तो इसके लिए पूरा वीडियो देख लेना। और अगर पहली बार इस चैनल पर विजिट कर रहे हो, सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए अगर आपको डेली ऐसे ही लेटेस्ट जॉब अपॉर्चुनिटीज के बारे में जानना है। इस चैनल पर सिर्फ फ्रेशर्स के लिए ही हम अपॉर्चुनिटीज लेकर आते हैं, नो एक्सपीरियंस वैकेंसीज, क्योंकि फोकस हमें फ्रेशर्स पे करना है। तो अगर आप फ्रेशर हो, ये चैनल आपके लिए है। जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि कोई भी अपडेट मिस ना हो। यहाँ पे बात करते हैं तो junior research fellow, senior research fellow की यहाँ पे अनाउंसमेंट है। सबसे पहली है इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग, जिसमें दो वैकेंसीज है और बताया हुआ है बी बीटेक अगर आपने इलेक्ट्रॉनिक्स से किया हुआ है विथ वैलिड नेट या गेट तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने एम ई एम टेक किया हुआ है तो यहाँ पे गेट या नेट की जरूरत नहीं है। साथ ही साथ सेम इसी टाइप की पोजीशन कंप्यूटर साइंस में भी है और इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में भी है और मैकेनिकल इंजीनियरिंग में भी है। और ये जूनियर रिसर्च फेलोशिप की ही मैक्सिमम वैकेंसीज आपके काम की है, सीनियर के अंदर एक्सपीरियंस मांगा होता है। यहाँ पे सब में सिमिलर चीजें बताई हुई है कि भाई अगर जो भी ब्रांच है इलेक्ट्रिकल है तो B BTech electrical with valid net, net या गेट स्कोर, और अगर यहाँ पे बी बीटेक नहीं मास्टर्स किया हुआ है तो गेट की कोई जरूरत नहीं है। सेम मैकेनिकल के लिए भी है और यहाँ पे मैकेनिकल में एक वैकेंसी है। टोटल यहाँ पे वैकेंसीज कम है, लेकिन आपको यहाँ पे बिना फीस के अप्लाई करने का मौका मिल रहा है। अप्लाई करने की प्रोसेस भी बहुत ज्यादा सिंपल है, आपका यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस भी सिंपल हो सकता है, क्योंकि जिन्होंने गेट को क्रैक किया हुआ है, वैलिड स्कोर मतलब क्रैक ही बोलते हैं, तो यहाँ पे उनके लिए interview देना काफी आसान होगा। तो यहाँ पे अप्लाई करने की प्रोसेस पे आते हैं और आप में से बहुत सारे जो है इसमें इंटरेस्ट कम होने लगा होगा, तो आपको मैं बता दूं आपको बहुत सारी और भी अपॉर्चुनिटीज मिल जाएगी। मैं कंटिन्यू बेसिस पे वीडियोस अपलोड कर रहा हूं, तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज है, टेंशन बिल्कुल भी मत लीजिए। वैसे अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो ना, तो मैं आपको बता दूं कि प्रिपरेशन अच्छे से करके रेडी रखो ताकि कोई आपके काम का नोटिफिकेशन आए तो आपकी जॉब जल्दी से लगे। तो इसके लिए आपको aptitude and reasoning at least prepare करके रखना होगा और यहाँ पे इसके प्रिपरेशन में मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ। हमने वेल अकेडमी पे Prelims Package लॉन्च किया है, जिसमें हमने एप्टीट्यूड एंड Reasoning को बहुत ही ज्यादा डिटेल में कवर किया हुआ है। आपको Video Lectures मिल जाएंगे सारे कॉन्सेप्ट के, जिसके अंदर 1200 से ज्यादा हमने एग्जाम्पल सॉल्व किए हुए हैं। साथ में आपको 200 से ज्यादा Mock Test मिलेगी जो आप पोर्टल पे जाके दे सकते हो, जो आपको एग्जाम लाइक एक्सपीरियंस देगा, रिजल्ट एनालिटिक्स सब कुछ। साथ में प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलेगी, ई बुक्स भी मिलेगी और ये सारी चीजें आपको यहाँ पे 1500 में एक्चुअली में एक साल के लिए मिलती है, लेकिन अभी OFFER में ये सारी चीजें 1500 में दो साल के लिए मिल जाएगी, मतलब कि डबल वैलिडिटी। सो भाई डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, प्रिपरेशन कर रहे हो तो जरूर से इसमें इंटरेस्ट लेना, आपको ये बहुत हेल्प कर सकता है। तो यहाँ पे चेकआउट कर लेना। अब बात करते हैं कि अप्लाई कैसे करना है। तो यहाँ पे अप्लाई करने के लिए आपको क्या करना होगा, एप्लीकेशन फॉर्म है उसको यहाँ पे डाउनलोड करना होगा, उसको फिल करना होगा और उसको यहाँ पे फॉरवर्ड करना होगा डायरेक्टर IRDE Dehradun. और ये डॉक्यूमेंट जो है इसका जो लेटर होगा, एनवेलप होगा, उसके ऊपर आपको लिखना है एप्लीकेशन फॉर JRF engagement. यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है दस रुपए का आपको यहाँ पे इंडियन पोस्टल ऑर्डर जो है फेवर में डालना होगा डायरेक्टर IRD Dehradun के, और इसके लिए SC ST वालों को ये नहीं करना रहेगा। अब इसके अंदर क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स होंगे, तो आपका यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म होगा जिस पे आपकी साइन होनी चाहिए, साथ में educational qualification, matriculation, birth certificate, date of birth, GATE या नेट जो भी आपने दिया हुआ है, वैलिड स्कोर है तो वो लगा देना और वो लास्ट डेट से पहले वहां पे पहुंच जाना चाहिए। साथ में इन्होंने बताया हुआ है कि अगर आपने इसको सबको स्कैन किया सिंगल पीडीएफ में तो वो आप मेल भी कर देना C A O at the rate I R D E dot D R D O dot in. यहाँ पे कोई भी ऑनलाइन फॉर्म नहीं फिलअप करना है, कंप्लीट प्रोसेस आपकी ऑफलाइन जैसे रहेगी। यहाँ पे आपको भेजना है, साथ ही साथ सिंगल पीडीएफ में स्कैन करके ईमेल भी करना रहेगा, वो भी क्लोजिंग डेट से पहले। अब क्लोजिंग डेट क्या है, तो भाई ये जब रिलीज हुआ था तब से लेके 21 डेज, तो हमने यहाँ पे देखा अप्रॉक्सीमेट डेट 20 से 21 सितंबर आ रही है लास्ट डेट, इससे पहले आपको ये काम कंप्लीट करना होगा अगर आप अप्लाई कर रहे हो। यहाँ पे इन्होंने ये भी बताया हुआ है कि आपका जो है गेट स्कोर वगैरह है उसके बेसिस पे आपका जो है पूरा शॉर्टलिस्टिंग होगा और उसके बेसिस पे आपका यहाँ पे interview वगैरह जो भी कम्युनिकेशन होगा वो आगे इस तरीके से किया जाएगा। साथ में आपको जो यहाँ पे इस JRF में सैलरी क्या मिलेगी, तो इन्होंने बताया 31,000 प्लस HRA आपको मिल जाएगा, जो कि HRA 15% होता है, तो आप अगर काउंट करो तो करीब साढ़े चार हज़ार और ऐड हो जाएंगे, तो 35,000 आपको पर मंथ मिल जाएंगे, जो कि बहुत ही डिसेंट है फ्रेशर के तौर पे शुरुआत में। तो गेट अगर आपने क्रैक किया है ना तो ये अपॉर्चुनिटी आपके लिए है। जो भी आप में से 2022 गेट वाले है, पहले अगर क्रैक किया है, वैलिड है ना अभी, तो आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो। तो ऐसी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज आती रहती है, तो ऐसे दिल छोटा मत करना अगर आपका रैंक नहीं आया हुआ है। आप दूसरी ट्राई तो दे ही सकते हो, लेकिन अगर आपने सिर्फ क्रैक किया है तो आप ऐसे DRDO ऐसी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस में अप्लाई कर सकते हो। सो I hope आपको ये चीज समझ में आ गई होगी एंड उम्मीद करता हूं आपको इन्फॉर्मेशन हेल्प करेगी। अगर video पसंद आई है, डेली ऐसे वीडियोस चाहिए, अपडेट्स मिस नहीं करना चाहते हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन प्रेस कर दो ताकि कोई भी अपडेट मिस ना हो। और हाँ, मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी यूआरएल।
भी दी हुई है जहां पे नोटिफिकेशन मिल जाएगा और इन्फॉर्मेशन सिंपल लैंग्वेज में मिल जाएगी। साथ में टेलीग्राम चैनल है जहां पे कोई अपडेट मिस हो जाती है तो उसको ज्वाइन कर लो, मिस नहीं होगी। और Prelims Package का बताया था उसकी भी लिंक अवेलेबल है, तो भाई जाते जाते एक नजर डिस्क्रिप्शन में भी डाल देना। तो इसी के साथ एंड करते हैं video को, मिलते हैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट job update में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।